हेलो एवरीवन, पार्ट थ्री में दिखाते हैं जहां पर दाही हाजुन को देख रही थी क्योंकि उसकी वजह से हाजुन ने सीनियर से लड़ाई की थी और वहीं हाजुन भी दाही को देखकर अपने मन में बोल रहा था कि दाही मैं तुम्हें हमेशा प्रोटेक्ट करूंगा क्योंकि तुम सिर्फ मेरी हो। इसके बाद सीन कट होता है और हमें क्लास में दिखाते हैं जहां पर दाही तो सिर्फ हाजुन को ही देख रही थी जो कि हेड डाउन करके लेटा हुआ था। तभी वो उसके पास जाकर उससे पूछने लगती है कि क्या वो ठीक है और उसे सॉरी भी बोलती है, बट हाजुन उसे मना करता है कि भला तुम मुझे सॉरी क्यों बोल रही हो क्योंकि तुम तो वो लड़की थी ही नहीं। ये सुनकर दाही काफी शॉक्ड होती है। तभी वही मिनी आ जाती है जो कि दाही से असाइनमेंट पूरा करने के लिए बोलती है, बट मिनी को देखकर हाजुन मना कर देता है कि आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है और ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है। इसके बाद मिनी दाही से बोलती है कि क्या तुम ड्रिंक पर चलोगी और हमें दिखाते हैं जहाँ पर वो लोग ड्रिंक पे आए हुए थे जहाँ पे वो दोनों बातें कर रहे थे और मिनी उससे पूछ रही थी कि मुझे पता है शायद तुम वही लड़की हो जो कि फोटो में दिखाई गई थी, बट मुझे ये बताओ कि वो लड़का कौन है। दाही उससे कुछ भी नहीं बोलती है। तभी दाही को वहीं पर ह्युनजिन दिख जाता है जिसे देखकर वो उसके पीछे जाने लगती है और उससे कॉल भी करती है। दाही की कॉल देखकर ह्युनजिन वहीं रुक जाता है और जब पीछे पलट कर देखता है जहाँ पर दाही खड़ी हुई थी। इसके बाद सीन वहीं कट हो जाता है और हमें ह्युनजिन के स्कूल टाइम का सीन दिखाते हैं जहाँ पर उसे दाही दिखती है जो कि उसकी तरफ ही आ रही थी। वो उससे बात करने के लिए आगे बढ़ता ही है तभी वहीं पर उन दोनों के बीच में बोहुन आ जाता है जो कि ह्युनजिन से आके बात करने लगता है। दाही उसे देखकर वहाँ से वापस चली जाती है और ह्युनजिन दाही से बात नहीं कर पाता है और उनके साथ हमेशा ऐसा ही होता है, जब भी दाही उससे बात करने के लिए आगे जाती है कोई ना कोई बीच में आ जाता है। इसके बाद हमें प्रेजेंट टाइम में दिखाते हैं जहाँ पर दाही चुपके से अपने रूम में आ जाती है और ह्युनजिन का मैसेज देखकर स्माइल करने लगती है। दूसरी तरफ हमें ह्युनजिन को दिखाते हैं जो कि घर वापस आ चुका था और अपने फोन में ही लगा हुआ था। वहीं पर उसके फ्रेंड्स भी थे जो कि ड्रिंक कर रहे थे और उसके फ्रेंड्स ध्यान देते हैं कि आजकल ह्युनजिन अपने फोन में कुछ ज्यादा ही घुसा रहता है, जिन्हें ये देखकर काफी अजीब भी लगता है। तभी बोहुन उन्हें अपनी गर्लफ्रेंड के बारे में बताने लगता है कि उसकी गर्लफ्रेंड उसे काफी इग्नोर कर रही है जिसकी वजह से वो बहुत ही ज्यादा सैड है। इसके बाद हमें दूसरे दिन दिखाते हैं जहाँ पर दाही कॉलेज में जा रही थी। तभी उसे वहीं पर कुछ लड़कियां मिलती हैं जो कि उसे देखकर बात करने लगती हैं कि देखो ये तो एक साथ दो लड़कों को घुमा रही है, एक के साथ फ्रेंडशिप रखती है और दूसरे के साथ इश्क लड़ा रही है, बेचारे हाजुन का क्या होगा। दाही ये सुनकर उनकी तरफ गुस्से से घूरने लगती है जिन्हें देखकर वो लड़कियां वहाँ से चली जाती हैं। तभी वहीं पर हाजुन भी आ जाता है जो कि उससे पूछता है कि क्या हुआ, बट दाही उसे कुछ भी नहीं बताती है। इसके बाद वो दोनों क्लास में चले जाते हैं जहाँ पर वो साथ में प्रोजेक्ट कर रहे थे। तभी वहीं पर एक लड़का उन दोनों से बोलने लगता है कि क्या तुम दोनों हमेशा साथ में काम करते हो, क्या तुम लोग बोर नहीं होते। ये सुनकर हाजुन मना कर देता है कि नहीं बिल्कुल भी नहीं। तभी दाही मन में सोचती है कि हाजुन उसका बहुत ही अच्छा दोस्त है, वो उसका हमेशा साथ देता है। और दाही अपने स्कूल की बातें याद करती है कि जब जब दाही बहुत ही ज्यादा नर्वस होती थी तो उसकी तरफ से हमेशा हाजुन बोलता था और ऐसे ही वो दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त बन गए थे। और एक दिन दाही ने उसे अपनी मॉम के बारे में सब कुछ बता दिया। इसके बाद हमें दाही को दिखाते हैं जो कि अपनी मॉम के वर्क प्लेस पे आई थी जहां पर उसकी मॉम को उसके क्लाइंट बहुत ही ज्यादा डांट रहे थे क्योंकि उसकी मॉम बच्चों को ट्यूशन देती है, बट उस लेडी के बच्चे ने ज्यादा अच्छे स्कोर नहीं किए थे जिसकी वजह से वो लेडी दाही की मॉम को डांट रही थी और दाही की मॉम एक सिंगल मदर है, जिसकी वजह से सोसाइटी उन्हें ज़्यादा रिस्पेक्ट नहीं देती है। तभी उसी रूम में दाही आ जाती है और उस लेडी को आकर घूरने लगती है। तो उसकी मॉम दाही को लेकर बाहर आ जाती है, जहाँ पर दाही अपनी मॉम से बोलती है कि आपने कुछ क्यों नहीं बोला, वो लेडी आपको इतना सुना रही थी, बट उसकी मॉम उससे कुछ भी नहीं बोलती हैं और उसे लेकर घर चली जाती है। इसके बाद हमें ह्युनजुन को दिखाते हैं जो कि अपने दोस्त कांग और बोहन के साथ था, जहाँ पर ह्युनजुन दाही के मैसेज का वेट कर रहा था और बहुत ज्यादा इरिटेट भी हो रहा था। तभी उसका फोन कांग छिना लेता है और उसके मैसेजेस पढ़ने लगता है। ये देखकर वो बहुत ज्यादा शौक हो जाता है और हंसने लगता है, बट बोहन को तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। तभी वहीं पर मिनी आ जाती है, जिसे देखकर बोहन तो अपना मुंह छुपा कर वहाँ से भाग जाता है। इसके बाद सीन कट होता है और हमें दिखाते हैं जहाँ पर मिनी कांग को अपना इंटरव्यू दे रही थी। कांग बोलता है कि हाँ तुम्हारा रिज्यूम तो बिल्कुल ठीक है, बट ये लास्ट डिसीजन बॉस का होगा, वही बताएंगे कि तुम यहाँ पर काम कर सकती हो या नहीं। तभी ये सुनकर बोहन हंसने लगता है और बोलता है कि जो लड़की एक गिलास ड्रिंक भी नहीं संभाल सकती वो भला यहाँ क्या काम करेगी। बट ये देखकर मिनी उसे गुस्से से घूरने लगती है, तो वहाँ पर चुपचाप बैठ जाता है और अपने जीएफ के मैसेज का वेट करने लगता है। दूसरी तरफ हमें हाजुन को दिखाते हैं जो कि सीनियर्स के साथ मीटिंग कर रहा था, जहाँ पर वो सब बताते हैं कि हमारे कॉलेज में बैडमिंटन का मैच होने वाला है, तो बताओ कौन-कौन खेलेगा। जहाँ पर हाजुन तो अपना और दाही का नाम ले लेता है। ये देखकर तो वो सारी लड़कियां काफी सैड हो जाती हैं क्योंकि वो चाहती थी कि वो हाजुन के साथ खेले, बट हाजुन ने तो दाही का नाम ले लिया। दूसरी तरफ हमें कांग को दिखाते हैं जो कि मिनी का इंटरव्यू ले रहा था। तभी उसे कोई कॉल आ जाती है तो वो वहाँ से चला जाता है। तभी मिनी हिंजुन को देखती है और उसे घूरने लगती है। वो उससे बोलती है कि तुम वही हो ना जिसने दाही को किस की थी। ये बोलकर हिंजुन बोलता है कि हाँ मैं वही हूँ। तो फिर मिनी बोलती है कि तुम तो हाजुन के बारे में जानते ही होगे जो कि हमेशा दाही के आगे पीछे घूमता रहता है। बट ये सुनकर हिंजुन उससे बोलता है कि नहीं मुझे नहीं पता कि यह हाजुन कौन है। ये सुनकर मिनी उससे बोलती है कि तुम चाहो तो हम दोनों साथ में वर्क कर सकते हैं क्योंकि तुम दाही को लाइक करते हो और मैं हाजुन को, क्यों ना हम दोनों टीम अप कर लें। ये सुनकर ह्युनजुन उसे देखने लगता है बट कोई रिप्लाई नहीं देता है। इसके बाद हमें बोहुन को दिखाते हैं जो कि अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने के लिए आया था, जहां पर उसकी गर्लफ्रेंड तो आते ही उससे ब्रेकअप कर लेती है। वो उससे पूछता भी है कि तुम मुझसे ब्रेकअप क्यों कर रही हो, तुम्हें क्या नहीं पसंद है। तो उसकी गर्लफ्रेंड बोलती है कि मुझे तुम पूरे ही नहीं पसंद हो और मैं तुमसे बोर हो गई हूँ, इसलिए बोलकर वो वहाँ से चली जाती है और बोहुन तो बहुत ही ज्यादा सैड हो जाता है। दूसरी तरफ हमें दाही को दिखाते हैं जो कि अपनी मॉम के साथ डिनर कर रही थी। तभी उसके पास हाजुन का मैसेज आता है जो कि उससे बैडमिंटन खेलने के लिए बोलता है और उसे कंपटीशन के बारे में बताता है। तो दाही हाँ बोल देती है। दाही की मॉम दाही से बोलती है कि तुम्हें लड़कों से दूर रहना चाहिए और हाजुन से भी दोस्ती तोड़ दो। ये सुनकर दाही मना कर देती है कि नहीं मैं हाजुन से दोस्ती नहीं तोड़ सकती और ये बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ हमें दाही को दिखाते हैं जो कि कॉलेज जा रही थी। तभी वहीं पर उसी सीनियर को भी दिखाते हैं जो कि दाही से बहुत ज्यादा चिढ़ता है और दाही को देखकर उसे टॉन्ट मारने लगता है। बट दाही इस बार शांत नहीं रहती है और उसकी बहुत ज्यादा इंसल्ट करती है और वहाँ से चली जाती है। ये सुनकर वो सीनियर बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है। दूर से दाही को मिनी भी देख रही थी जिसे देखकर वो स्माइल करने लगती है।
इसके बाद हमें ह्युंजन और कांग को दिखाते हैं, जहां पर कांग उससे पूछता है कि वो लड़की कौन है, क्या तुम मुझे उसके बारे में नहीं बताओगे? तो ह्युंजन बोलता है कि नहीं, ऐसी कोई भी बात नहीं है, बट मैं खुद क्लियर नहीं हूँ, जब मैं क्लियर हो जाऊंगा तो मैं तुम्हें बता दूंगा। तभी उनके पास बोहुन की कॉल आती है, जो कि उन्हें बताता है कि मेरा ब्रेकअप हो गया है और उन्हें ड्रिंक करने के लिए बुलाता है और खुद भी उस कैफे में चला जाता है। तभी वहीं पर उसे मिनी भी दिखती है, जहाँ पर वो उसे जाकर अपना फोन दे देता है और बोलता है कि तुमने ही इस फोन को तोड़ा था ना, इसलिए तुम ही इसे सही कर कर दो। बट ये देख कर तो मिनी उसे घूरने लगती है और इग्नोर करके वहाँ से चली जाती है। इसके बाद हमें दाही को दिखाती हैं, जो कि हाजुन के साथ बैडमिंटन की प्रैक्टिस कर रही थी, बट हाजुन तो बहुत ही ज्यादा खुश था कि वो दाही के साथ टाइम स्पेंड कर पा रहा है। इसके बाद दाही ह्युंजन को भी अपने मैच के बारे में बता देती है और उसे देखने आने के लिए भी बोलती है। तभी वहीं पर हाजुन आ जाता है, जो कि दाही से आकर बोलता है कि अगर हम मैच जीत गए तो तुम मेरे साथ डिनर पर चलोगी, जिसके लिए दाही मान जाती है कि हाँ ठीक है। इसके बाद कुछ दिन बीत जाते हैं और ऐसे ही कंपटीशन का दिन आ जाता है, जहां पर हाजुन और दाही तो बहुत ही अच्छे से तैयार थे। वहीं पब्लिक में हमें ह्युंजन को भी दिखाते हैं, जो कि दाही का मैच देखने के लिए आया था। इसके बाद मैच स्टार्ट हो जाता है, जहां पर हाजुन तो बहुत ही अच्छे से खेल रहा था, बट वो दाही को एक भी शॉट नहीं मारने देता है और खुद ही उसके आगे आकर मार रहा था। बट तभी पब्लिक में कुछ लोग बोलते हैं कि यह हाजुन दाही को शॉट क्यों नहीं मारने दे रहा है, तो दूसरा लड़का बोलता है क्योंकि वो उसे प्रोटेक्ट कर रहा है कि कहीं उसकी प्रिंसेस हर्ट ना हो जाए। वहीं पर ये बातें ह्युंजन भी सुन रहा था, जिसे ये सुनकर काफी जेलस फील होता है। इसके बाद टाइम ब्रेक होता है और दिखाते हैं कि दाही के अपोजिट जो टीम खेल रही थी उसके पार्टनर की तबीयत खराब हो गई थी, जिसकी वजह से उनका टीम पार्टनर वहां से चला जाता है। तभी वो लड़की आकर ह्युंजन के पास बैठ जाती है और बोलने लगती है कि यह हाजुन तो दाही को शॉट ही नहीं मारने दे रहा है, और ह्युंजन को देखकर बोलती है कि मेरे पार्टनर की तबीयत खराब हो गई है, तो क्या तुम ये गेम खेल सकते हो? बट उसके पहले ही ह्युंजन बोल देता है कि हाँ मैं जरूर खेलूंगा। वहीं दाही और हाजुन को दिखाते हैं, जहाँ पर हाजुन दाही से बोलता है कि तुमने अच्छा खेला, जिस पर दाही चिढ़ जाती है और बोलती है कि सिर्फ तुमने खेला, और ये बोलकर वो वहाँ से वॉशरूम में चली जाती है। तभी वहीं पर मिनी भी आकर उससे पूछने लगती है कि हाजुन तुम्हें खेलने क्यों नहीं दे रहा है, वो तुम्हारी तरफ एक भी शॉट आने ही नहीं दे रहा है और खुद ही मार रहा है। ये सुनकर दाही उससे कुछ भी नहीं बोलती है। तभी वहीं पर दो लड़कियां आ जाती हैं, जो कि दाही उसे आकर बोलने लगती हैं कि तुम बहुत ज्यादा लकी हो, तुम्हारा पार्टनर तो तुम्हें बहुत ज्यादा प्रोटेक्ट कर रहा है। ये सुनकर दाही को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि उसने भी बहुत ज्यादा प्रैक्टिस की है इस मैच के लिए। इसके बाद मैच स्टार्ट हो जाता है, जहां पर अपोजिट टीम में ह्युंजन था, जिसे देखकर दाही काफी शॉक्ड होती है, बट ह्युंजन उसे देखकर स्माइल करने लगता है और मैच स्टार्ट हो जाता है। वहीं हमें ह्युंजन को दिखाते हैं, जो कि बहुत अच्छे से खेल रहा था और बहुत सारे शॉट दाही की तरफ मारता है, बट हाजुन बार बार वही शॉट अपनी तरफ से मार रहा था और दाही को नहीं मारने देता है और दाही को पीछे भी कर देता है। ये देखकर दाही गुस्से में रॉकेट फेंक देती है और उससे बोलती है कि जब हम दोनों पार्टनर हैं तो क्या तुम मुझे चांस नहीं दे सकते। ये सुनकर हाजुन काफी शॉक्ड होता है और दोबारा से मैच स्टार्ट हो जाता है, जहां पर ह्युंजिन उसे काफी हार्ड शॉट देता है, जिसे दाही काफी जोर से मारती है और सामने वाली टीम आउट हो जाती है और दाही वहीं पर जीत जाती है। सारे लोग ये देखकर बहुत ज्यादा खुश होते हैं, जहां दाही और ह्युंजन एक दूसरे को देखकर स्माइल करने लगते हैं।
तभी सारे लोग वहीं आ जाते हैं और दाही की तारीफ़ करने लगते हैं, बट वो वहाँ से मिनी के पास चली जाती है, जहाँ पर मिनी उससे बोलती है कि तुमने अच्छा खेला। तो दाही बोलती है कि हाँ सिर्फ़ एक बार मैंने सिर्फ़ एक ही शॉट मारा। तभी हमें हाजुन को दिखाते हैं जो कि दाही को बुलाता है, बट दाही उसकी बात नहीं सुनती है, जिसे देखकर मिनी बोलती है कि देखो ये फिर से आ रहा है। तो दाही बोलती है कि नहीं, इस बार नहीं, और ये बोलकर वो ह्युंजिन की तरफ़ चली जाती है और उससे पूछती है कि क्या तुम कल फ्री हो, जिसे सुनकर ह्युंजिन स्माइल करने लगता है। ह्युंजिन याद करता है कि दाही ने उसे बताया था कि उसका मैच है, जिसकी वजह से उसने बोहुन के साथ बहुत ही अच्छे से बैडमिंटन की प्रैक्टिस की थी। और यहीं पर इस पार्ट का एंड होता है। तो जल्दी मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दे और हाँ सब्सक्राइब भी कर दें। Thanks for watching.